नमस्कार दोस्तों, आज फिफ्थ ऑफ सितंबर 2022 है और ये प्री मार्केट रिपोर्ट है जो कि मैं आपको दे रहा हूँ, क्योंकि आज बहुत से लोगों को ये एंटिसिपेशन है कि बाज़ार बिल्कुल कोलैप्स हो जाएँगे एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो अभी अगर एशियन मार्केट्स देखें तो कॉस्पी कुछ 14 पॉइंट्स ऊपर है, निकेई कुछ 60-70 पॉइंट नीचे है, 60-70 पॉइंट्स। तो ऐसा कुछ नहीं लग रहा कि इमीडिएट कोलैप्स आने वाला है। और मैं कहता आया हूँ कि जो है यूएस मार्केट्स की गिरावट पे हम कम रिएक्ट करेंगे और जब ऊपर की तरफ का रुझान बनेगा तो हम ज़्यादा ऊपर जाएँगे। अब ये बात अगर आपको नहीं समझ में आई है तो मैं आपकी हेल्प ज़्यादा नहीं कर सकता हूँ। मेरे हिसाब से आपको जो है डिक्लाइंस पे अभी भी बाइंग का रुझान रखना चाहिए, क्योंकि नीचे शॉर्ट साइड पे आपको बहुत ज़्यादा ट्रैक्शन नहीं मिलेगी। और ये एशियन मार्केट्स भी यही कह रहे हैं और ओवरऑल ग्लोबल रुझान भी यही कह रहा है। अगर आपको हमारी market calls, market insights, global events पे हमारी राय, जियोपॉलिटिक्स पे हमारा एडवाइस चाहिए हो तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे 1000 प्लस जीएसटी प्राइस है जो कि पेएबल एनुअली है। यहाँ आपको बहुत बढ़िया nifty, बैंक nifty और इंडिविजुअल ऑप्शंस पे कॉल्स मिलती हैं। कुछ medium term, long term ideas भी आ, मिलते हैं। तो ये बहुत बढ़िया वैल्यू फॉर मनी है। तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तो nine eight seven one zero double six double three seven पर जाएं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर मार्केट शॉर्ट साइड पे पोजीशनड है और शॉर्ट्स की तरफ ट्रैक्शन नहीं मिलती तो एक बहुत बढ़िया शॉर्ट कवरिंग का भी चांस है, क्योंकि डाउ फ्यूचर्स भी इस वक्त ठीक लग रहे हैं। तो ओवरऑल जो जितना अभी तक मुझे समझ में आया है वो ये है कि ठीक है, अमेरिका में इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम है, लेकिन उससे बाकी दुनिया ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं हो रही। अब यहाँ दो व्यूज़ हैं कि जी हिंदुस्तान नहीं गिरा तो वो अब गिरेगा, और दूसरा व्यू है कि हिंदुस्तान क्योंकि नहीं गिरा तो इसलिए वो ऊपर जाएगा। मैं दूसरे व्यू को सब्सक्राइब करता हूँ, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि एक स्ट्रॉन्ग मार्केट जो है जिसमें इनहेरेंट स्ट्रेंथ है वो ग्लोबल मार्केट्स पे बहुत ज़्यादा रिएक्ट करेगी। तो मेरे हिसाब से ये हमारी इकॉनमी की स्ट्रेंथ है और हमारे जो है फंडामेंटल्स हैं जो इस वक्त बाज़ारों को ड्राइव कर रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा नेगेटिव होके कुछ मिलेगा नहीं, एक आधा दिन डाउन साइड मिल जाएगी, लेकिन उससे ज़्यादा कुछ भी मिलना अनलाइकली है। डोमेस्टिक सेक्टर्स पे फोकस करें, ऑटोज़ पे, सीमेंट पे, डोमेस्टिक कंजम्पशन पे, मेटल और IT को थोड़ा अवॉइड करें और ओवरऑल बुलिश रहें। मेरे हिसाब से जैसे ही ये एक डिक्लाइन का फेज़ ख़त्म होगा तो बाज़ार तेज़ी से ऊपर की तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि देखें यूएस मार्केट ज़ीरो तो हो नहीं जाएगा किसी पॉइंट पे, ठीक है वो अंडर परफॉर्म करेगा, फ्लैट हो जाएगा, तो तब आपको इमर्जिंग मार्केट्स में पैसा आते हुए नज़र आएगा। डॉलर इंडेक्स वगैरह भी काफ़ी हायर लेवल पे चल रहे हैं, लेकिन उससे बाज़ार पे कुछ खास रिएक्शन नहीं है। तो आपको ये देखना है कि बाज़ार कैसे रिएक्ट करते हैं, इंस्टेड कि जी माहौल क्या कह रहा है और यूट्यूबर क्या कह रहे हैं। यूट्यूबर का तो सिंपल थ्योरी है कि भाई यूएस नीचे जाएगा तो हम नीचे जाएंगे। तो इस तरह के you know silly analysis जो हैं इस मार्केट में नहीं चलेंगे जिसमें अपनी इनहेरेंट स्ट्रेंथ है। तो कोशिश ये करें कि डाउन साइड पे, शॉर्ट साइड पे ट्रैप ना हो और बाय ऑन डिप का रुझान रखें। मैं दो अक्सर लेवल देता हूँ, 17400 और 17650। 17400 का एक मोटा मोटा आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं और ये बाज़ार मोमेंटम गेन करेगा 17650 के ऊपर। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपकी कुछ संशयें क्लियर हुई होंगी और have a good day, take care and good luck.